गेहूं भाव को लेकर इस वर्ष स्थितियां बदल चुकी है। सरकार चाहते हुए भी गेहूं का आयात नहीं कर पा रही है, जबकि इस वर्ष गेहूं का भंडार पिछले 16 साल में सबसे न्यूनतम स्तर पर हो गया है, जिसके चलते गेहूं एवं आटे के दाम बढ़ने लगे हैं। दूसरी ओर इस वर्ष समर्थन मूल्य में बढ़ोतरी एवं बोनस के बावजूद सरकारी खरीद 29 परसेंट कम हुई है। केंद्र सरकार ने समर्थन मूल्य पर खरीदी हेतु अंतिम तिथि 22 जून निर्धारित की है, किंतु अब खरीदी केंद्रों पर बहुत कम मात्रा में गेहूं पहुंच रहा है। इस वर्ष बाजार भाव अधिक होने के कारण गेहूं बाजार में अधिक बिका। पिछले वर्ष जून महीने में ही सरकार ने खुले बाजार में गेहूं रिलीज किया था, लेकिन इस वर्ष यह स्थितियां भी बनती हुई नजर नहीं आ रही है, क्योंकि सरकारी बफर स्टॉक कम है। कृषि जानकारों के अनुसार गेहूं के फसल चक्र के दौरान कोहरे और हवा के कारण इसकी प्रति एकड़ उत्पादकता पाँच क्विंटल तक कम हो गई। सामान्य स्थिति में पैदावार 20 क्विंटल तक होती है। मध्य प्रदेश में पिछली बार से 22.67 लाख टन कम खरीद हुई है। आटे के बढ़ते दामों को थामने के लिए सरकार ने व्यापारियों के लिए स्टॉक लिमिट लगा दी थी। वे 5000 क्विंटल से ज्यादा का भंडारण नहीं कर सकते थे। नतीजतन व्यापारियों के पास गेहूं नहीं है। हर साल उनके पास पुराना गेहूं रहता है, इसलिए वे भी ज्यादा गेहूं खरीद रहे हैं। पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष गेहूं के भाव की क्या स्थिति रही, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि गेहूं एक साल में आठ परसेंट महंगा हुआ है। पिछले पंद्रह दिन में ही कीमतें सात परसेंट बढ़ चुकी हैं, जो अगले पंद्रह दिन में सात परसेंट और बढ़ सकती हैं। दरअसल गेहूं के सरकारी भंडारों में हर वक्त तीन महीने का स्टॉक 138 लाख टन होना चाहिए, मगर इस बार खरीद सत्र शुरू होने से पहले यह सिर्फ 75 लाख टन था। इससे पहले दो शून्य शून्य सात शून्य आठ में अट्ठावन लाख टन रहा था, यानी अभी यह 16 साल के न्यूनतम स्तर पर है। 2023 में यह चौरासी लाख टन, 2022 में 180 लाख टन और 2021 में 280 लाख टन स्टॉक था। रूस यूक्रेन युद्ध के बाद से दुनिया में गेहूं का सरकारी स्टॉक घटता जा रहा है। हालांकि सरकार अभी तक कुल दो लाख टन गेहूं खरीद चुकी है, लेकिन सरकारी लक्ष्य तीन सौ बहत्तर लाख टन का है। यही कारण है कि गेहूं भाव में बढ़ोतरी हो रही है। केंद्र सरकार ने सरकारी दाम पर गेहूं खरीद का समय 22 जून तक बढ़ा दिया है, लेकिन खरीद केंद्रों में नगण्य गेहूं ही आ रहा है। ऐसे में मुफ्त अनाज योजना बीपीएल की जरूरतें पूरी करने के लिए तत्काल गेहूं का आयात करना पड़ सकता है। हालांकि इसमें भी अड़चनें आ रही है। Chicago board of trade CBOT पर गेहूं की कीमतें छह दशमलव आठ चार डॉलर प्रति बुशल यानी इक्कीस हजार रुपये प्रति टन पर चल रही हैं।
रूसी गेहूं 235 डॉलर प्रति टन यानी उन्नीस हजार पाँच सौ पचहत्तर रुपये के आसपास चल रहा है, अर्थात दूसरे देशों में 2000 से 2100 रुपये प्रति क्विंटल का भाव है। इस पर 40 फीसदी import ड्यूटी और ढुलाई का खर्च लगने के बाद वह भारतीय गेहूं से महंगा हो जाएगा। ऐसी स्थिति में सरकार गेहूं का आयात नहीं कर रही है। वहीं दूसरी ओर सरकार ने import ड्यूटी हटाने से साफ इनकार कर दिया है। इसके बाद गेहूं का आयात अब नहीं होगा। इसके पहले भारत ने आखिरी बार ऑस्ट्रेलिया और यूक्रेन से 2017 से 18 में 15 लाख टन गेहूं आयात किया था। 2021 से 22 में कुल 80 लाख टन, 2022 से 23 में 55 लाख टन और 2023 से 24 में 5 लाख टन गेहूं का निर्यात किया था। सरकार ने दामों पर नियंत्रण के लिए एक साल में कई बार गेहूं ओपन मार्केट में बेचा। इससे सरकारी स्टॉक में कमी आई। Centre for monitoring Indian economy के अनुसार देश में 2023 से 24 में 11.2 करोड़ मीट्रिक टन गेहूं की पैदावार का अनुमान है, जो पिछले साल करीब 11 करोड़ मीट्रिक टन था, यानी 20 लाख मीट्रिक टन तक बढ़ने का अनुमान है। वहीं सरकार द्वारा व्यापारियों के लिए स्टाफ लिमिट तय किए जाने के पश्चात व्यापारियों के पास भी पुराना गेहूं खत्म हो चुका है। पिछले कुछ सप्ताहों से उद्योग व्यापार क्षेत्र द्वारा विदेशों से गेहूं के आयात की आवश्यकता पर जोर दिया जा रहा है, क्योंकि मंडियों में इसकी बहुत कम आवक हो रही है और खुले बाजार बिक्री योजना ओएमएसएस के तहत गेहूं की दोबारा बिक्री शुरू नहीं की गई है। लेकिन सरकार की ओर से किसी मुद्दे पर कोई स्पष्ट संकेत नहीं दिया गया है। हैरत की बात यह है कि केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने अपने तीसरे अग्रिम अनुमान 2023 से 24 के रबी सीजन में गेहूं का घरेलू उत्पादन बढ़कर एक हज़ार एक सौ उनतीस लाख टन के सर्वकालीन सर्वोच्च स्तर पर पहुंचने की संभावना व्यक्त की है, जो दूसरे अग्रिम अनुमान के आंकड़े एक हज़ार एक सौ बीस दशमलव दो शून्य लाख टन तथा 2022 से 23 सीजन के समीक्षित उत्पादन एक हज़ार एक सौ पाँच दशमलव पाँच छह लाख टन से काफ़ी अधिक है। अब सवाल उठता है कि यदि देश में एक हज़ार एक सौ उनतीस लाख टन से अधिक गेहूं का रिकॉर्ड उत्पादन हुआ है तो वह गया कहाँ? सरकारी खरीद दो सौ चौंसठ से दो सौ पैंसठ लाख टन के बीच अटकी हुई है, जो पिछले रबी मार्केटिंग सीजन खरीद दो सौ बासठ लाख टन से महज दो से तीन लाख टन ज्यादा है। जब मध्य प्रदेश और राजस्थान में किसानों से 2400 रुपये प्रति क्विंटल की दर से गेहूं खरीदा जा रहा है, तो वहां किसान अपना उत्पाद बेचने से हिचक क्यों रहे हैं? क्या किसानों के पास इतनी मजबूत क्षमता है कि वह साढ़े आठ करोड़ टन से अधिक गेहूं का स्टॉक अपने पास लंबे समय तक सुरक्षित रख सके? गेहूं पर अभी 40 प्रतिशत का आयात शुल्क लगा हुआ है। उपभोक्ता कार्य, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने साफ कर दिया है कि सरकार के पास गेहूं का पर्याप्त भंडार है।
सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत 80 करोड़ लोगों को फ्री गेहूं बांटने के बावजूद अच्छी मात्रा में गेहूं बचेगा, जो बढ़ते दाम को कंट्रोल करने के काम आ सकता है। इसलिए सरकार गेहूं की इंपोर्ट ड्यूटी में कोई बदलाव नहीं करेगी। इधर फ्लोर मिल एसो भोपाल के सुनील अग्रवाल का कहना है कि मिल वाले राखी से शुरू होने वाले त्योहारी सीजन से पहले सरकारी स्टॉक की ओपन मार्केट में नीलामी का इंतजार कर रहे हैं। खुले बाजार में गेहूं 2600 से 2700 रू क्विंटल है। ऐसे में 15 दिन में दाम तीन रू बढ़ सकते हैं। महंगा गेहूं खरीदकर बना आटा 30 से 31 रू किलो बेचना पड़ेगा। अभी 28 रू। अगर गेहूं की इंपोर्ट ड्यूटी कम कर दी जाती तो इससे भारत के किसानों को नुकसान उठाना पड़ता, क्योंकि निजी क्षेत्र दूसरे देशों से आयात करता और उससे यहां दाम कम हो जाता। सरकार द्वारा यह साफ किए जाने के पक्ष की गेहूं की इंपोर्टेंट ड्यूटी किसी भी स्तर पर कम नहीं की जाएगी। सरकार के इस निर्णय से किसानों का फायदा होगा। Bureau report, market times TV.